Hello everyone and welcome आज के हमारे इस वीडियो में। तो आज का ये वीडियो हमारा APP SENSOR के ऊपर है, यानी ACCELERATOR PEDAL POSITION SENSOR के ऊपर। तो ACCELERATOR PEDAL POSITION SENSOR की जो पोजीशन है वो ज़ीरो परसेंट से हंड्रेड परसेंट तक वेरी करती है, मतलब ज़ीरो परसेंट से चालू होती है और सौ परसेंट पे ख़त्म हो जाती है। अब क्या चालू होता है, ये पैडल का प्रेस होना ज़ीरो परसेंट से, जैसे अभी ये दबा हुआ नहीं है तो ये ज़ीरो परसेंट पे है, लेकिन जब आप इसे पूरा प्रेस कर देंगे और ये यहाँ पे आ जाएगा तो ये हंड्रेड परसेंट पे, अ, जो है इसकी वैल्यू जो है प्रेस होने की वो हंड्रेड परसेंट पूरी हो जाएगी जब ये पूरा प्रेस हो जाएगा। तो ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट तक ये चलता है। इस SENSOR के अंदर कोई एक SENSOR नहीं, दो SENSOR, अ, अंदर लगे रहते हैं। यहाँ पे एक होता है ACCELERATOR PEDAL POSITION SENSOR 1 और एक होता है ACCELERATOR PEDAL POSITION SENSOR 2। तो ये दो SENSOR इसके अंदर क्यों दिए गए हैं, इसका एक रीज़न है कि गाड़ी चलना जो है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है किसी भी मैन्युफैक्चरर के लिए, चाहे वो होंडा हो, मारुति हो या टाटा हो। तो उनके लिए सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि गाड़ी हमारी जो है चलना बंद ना हो। जब अगर कोई कस्टमर उसे रोड पे ड्राइव कर रहा है और इसमें अगर कोई कमी आ जाती है APP SENSOR में, तो ऐसा ना हो कि कस्टमर जो है अपनी गाड़ी को लेकर के रास्ते में ही खड़ा रह जाए, वो अपनी जगह पे ना पहुंच पाए, अपने घर ना पहुंच पाए। तो उसके लिए क्या सॉल्यूशन ढूंढा गया कि अगर ये सिंगल एक SENSOR ही काम करेगा पूरी गाड़ी में, तो जाहिर सी बात है कि अगर ये ख़राब हो गया तो फिर हमारी जो, अ, गाड़ी है वो बिल्कुल भी एक्सेलरेट नहीं होगी और कस्टमर बीच में ही फंसा रह जाएगा। तो उसके लिए सॉल्यूशन निकाला कि एक SENSOR नहीं दो SENSOR होने चाहिए। तो अगर पहला SENSOR मेरा ख़राब हो जाता है तो दूसरा SENSOR काम करता है, और पहले SENSOR के जो रिटर्न के वोल्टेज है, जो सिग्नल वोल्टेज है, वो मैक्सिमम चार वोल्ट है, तो दूसरे, अ, SENSOR के जो सिग्नल वोल्टेज है वो मैक्सिमम दो वोल्ट है। कहने का मतलब क्या है कि नॉर्मली हमारा APP SENSOR 1 काम करता है, ठीक। तो जब नॉर्मल कंडीशन में जब कोई दिक्कत नहीं आती है तो हमारी गाड़ी के अगर जैसे फुल आरपीएम ज़ीरो से चार हज़ार हैं तो ज़ीरो से चार हज़ार तक ही एक्सेलरेट होगी। लेकिन अगर हमारा SENSOR 1 ख़राब हो जाता है और SENSOR 2 वर्किंग में आ जाता है तो हमारी गाड़ी जो है वो ज़ीरो से दो हज़ार, उसके बिल्कुल आधा ज़ीरो से दो हज़ार आरपीएम तक ही एक्सेलरेट होगी।
ठीक, यानी SENSOR 2 का जो सिग्नल वोल्टेज है, जो हम कह रहे हैं मैक्सिमम 2 वोल्ट है, वो SENSOR 1 के, अ, सिग्नल वोल्टेज जो कि 4 वोल्ट है उससे बिल्कुल आधा रहता है। तो उस कंडीशन में ये होता है कि कस्टमर कम से कम जैसे 2000 आरपीएम भी अगर मैक्सिमम है तो 1500 1800 आरपीएम, अ, पे जो है निर्भर होकर के अपने घर पे बड़े आराम से पहुँच जाता है, अपनी जगह पे आराम से पहुँच जाता है। तो अब यहाँ पे एक और कंडीशन आती है कि अगर SENSOR 1 ख़राब हो गया, चलो ठीक है, लेकिन अगर SENSOR 2 भी ख़राब हो गया तो फिर क्या होगा? तो फिर गाड़ी हमारी जो है वो लिम्प मोड में चली जाती है। अगर SENSOR 1 भी ख़राब है और SENSOR 2 भी ख़राब हो गया तो आइडल पे जो आरपीएम है, आइडल, आइडल मतलब आइडलिंग वो कंडीशन है कि गाड़ी हमारी स्टार्ट है, ठीक, स्टार्ट है और खड़ी हुई है नॉर्मल, ठीक। तो आइडल की कंडीशन पे कितने आरपीएम रहते हैं? मैक्सिमम 700 या 800 आरपीएम इस तरीके से रहते हैं। तो लिम्प मोड पे जब गाड़ी आ जाती है कि SENSOR 1 भी ख़राब हो गया, SENSOR 2 भी ख़राब हो गया, तो उसके जो आरपीएम है वो अपने आप बढ़ कर के 1000 या 1100 तक पहुँच जाते हैं और कस्टमर फर्स्ट गियर या सेकंड गियर की मदद से अपनी गाड़ी धीरे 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 इतने आरपीएम पे, अ, ले करके आगे अपनी जगह पे पहुँच सकता है या किसी रिपेयर सेंटर या गैराज पे जा सकता है। तो इस तरीके से ये जो हमारा SENSOR 1 और SENSOR 2 है वो काम करता है। मतलब इस, इस तरीके से जो अंदर की, अ, फंक्शनिंग है, जो उसमें फार्मूलेज हैं वो इस तरीके से डिज़ाइंड है कि इस तरीके से ये हमारे SENSOR 1 और 2 क्यों दिए गए हैं और कैसे काम करते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा, अ, SENSOR 1 और SENSOR 2, ठीक, ये दोनों डायरेक्ट ईसीएम से कनेक्ट होते हैं। यहाँ पे आपको ईसीएम की पिन नंबर या कौन सी तार पे सिग्नल वोल्ट है, कौन सी पे पावर सप्लाई, देखने का बेनिफिट नहीं है। कंपनी चेंज होते ही ये सारा डेटा जो है वो बदल जाता है। खैर, जैसे टाटा का ट्रक है तो उसमें जब हमारा ACCELERATOR PEDAL POSITION SENSOR में कोई दिक्कत आती है तो 1242 जो है कोड सबसे ज़्यादा आम है, वो आ जाता है। ये टाटा कमिंस की हम बात कर रहे हैं। तो देखिए, डायरेक्ट तार जो है वो ईसीयू से जुड़ा हुआ है। अगर SENSOR 1 की तार कट जाती है, जैसे ये SENSOR 1 की 3 तारें हैं, इनपुट वोल्टेज इसमें 5 वोल्ट होता है पावर सप्लाई, सिग्नल वोल्टेज भी इसका 0 टू 4 वोल्टेज आप कह सकते हो वेरी करता है, और ग्राउंड तो है ही, ठीक। तो इस तरीके से 3 वायर एक SENSOR 1 की और सेम ही 3 वायर जो है आपके SENSOR 2 की डायरेक्ट ईसीयू से लगी रहती हैं। अगर कोई एक तार SENSOR 1 का कट जाता है और वो काम करना छोड़ दे तो उस कंडीशन में भी SENSOR 2 जो है एक्टिव हो जाता है, और अगर दोनों की ही तारें कटी हुई हैं तो फिर गाड़ी लिम्प मोड में चली ही जाती है। तो बीच में कोई रिले नहीं, कुछ नहीं, डायरेक्ट जो है, अ, ईसीएम से ये कनेक्टेड रहता है।
अब देखिए यहाँ पे एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग हमने करी थी आपको दिखाने के लिए। तो इसमें SENSOR 1 और SENSOR 2 की जो वोल्टेज, सिग्नल वोल्टेज है वो आपको दिखेंगे। तो यहाँ पे देखते हैं हम, ये अभी खड़ी पोजीशन में है SENSOR 1 voltage, ABS SENSOR 1 voltage, ABS SENSOR 2 voltage, ठीक। ये दोनों खड़ी पोजीशन में देखिए SENSOR 1 का जो वोल्टेज है उसका जस्ट आधा लगभग आपका SENSOR 2 का वोल्टेज है। गाड़ी को जब हम एक्सेलरेट करेंगे तो इनकी पोजीशंस जो है वो, इनकी जो वोल्टेजेस हैं वो वेरी करेंगे और बिल्कुल वन रेशियो टू में ही वेरी करेगा। देखिए अब गाड़ी हमने एक्सेलरेट करी, देखिए इस पोजीशन पे भी आप देख सकते हो ये 2.5 वोल्ट है और ये 1.3 वोल्ट है, तो लगभग उसका आधा ही है। और मैक्सिमम अगर हम पूरा पैडल प्रेस करते हैं, अभी तो केवल बारह सौ चौहत्तर आर पी एम पे है, स्विफ्ट गाड़ी है। खैर मैक्सिमम पैडल छोटी कार्स में हम प्रेस नहीं कर सकते क्योंकि इतने हाई आर पी एम पे टर्बो लीक होने का डर रहता है। बट स्टिल आप देख सकते हो कि इतने आर पी एम पे भी, अ, जो वोल्टेज डिफरेंस है वो जस्ट लगभग लगभग आधे का ही है। तो इस तरीके से ये वोल्टेजेस आप अपने स्कैनर पे भी देख सकते हो। यही वोल्टेजेस, सिग्नल वोल्टेज आपका ई सी यू भी रीड करता है और इसी के आधार पे वो अपनी फंक्शनिंग अपने फॉर्मूलेज के हिसाब से रिस्पॉन्स करता है। तो I hope आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। Thank you, धन्यवाद।